हेलो दोस्तों, मैं हूं Abhilasha और आज आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूं how to remove vaginal hair naturally without pain. दोस्तों, जैसा कि अभी आपने सुना कि मैंने यहाँ पे मेंशन किया है नेचुरली, तो डेफिनेटली आज के इस ट्यूटोरियल में मैं आपके साथ में जो भी टिप्स और रेमेडी शेयर करूँगी, इसमें मैं किसी भी तरीके के केमिकल का इस्तेमाल करना नहीं सिखाऊंगी। जैसा कि हम सभी जानते हैं, प्यूबिक एरिया के जो Hair removal होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव एरिया होता है। एंड सबसे बड़ी बात है, चूँकि ये प्राइवेट पार्ट्स है तो इसे हम पार्लर वगैरह में कराना, इसे मैक्सिमम गर्ल्स लेडीज़ जो है कंफर्टेबल भी इसमें फील नहीं करती है। इसीलिए इसका जो pubic hair removal का जो प्रोसीजर है वो स्लाइटली जो हमारे जनरली जो हाथ और पैर में जो हेयर रहते हैं उसकी अपेक्षा pubic hair removal का प्रोसीजर स्लाइटली थोड़ा सा ये डिफ़िकल्ट हो जाता है। तो आज इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए मैं आपके साथ में कुछ आइडियाज़ शेयर करने वाली हूँ, जिसकी हेल्प से आप अपने वजाइनल हेयर, प्राइवेट पार्ट्स के जो हेयर होते हैं बहुत ही आसानी से रिमूव कर पाएंगे विदाउट एनी पेन के और साथ ही साथ नेचुरली। जी हाँ, जैसा कि आप सभी को पता ही होगा कि आजकल मार्केट में pubic hair removal के लिए वैरायटी ऑफ क्रीम्स अवेलेबल है, राइट। लेकिन अगर आप में से कोई भी लोग जिन्होंने इस, इस तरह के क्रीम का इस्तेमाल किया होगा तो आपको ज़रूर इस चीज़ का एहसास होगा कि तीन या चार इस्तेमाल के बाद ही जिस पार्ट पे आप इसका इस्तेमाल कर रहे हो, डेफिनेटली प्राइवेट पार्ट का, तो प्राइवेट पार्ट का जो आपका एरिया है वो बहुत ज़्यादा ब्लैक हो जाता है, ओके। और सिर्फ ब्लैक ही नहीं होता है, बहुत ही डिफरेंट तरीके से ब्लैक और अगली हो जाता है। इसके साथ साथ आप उसके बाद जब वो एरिया एकदम ब्लैक हो जाता है, काला पड़ जाता है, फिर चाहे आप कोई भी होम रेमेडी इस्तेमाल कर ले या फिर महंगे से महंगे ट्रीटमेंट ही क्यों ना करा ले, लेकिन फिर वो जो काला हो गया वो प्राइवेट पार्ट का एरिया ये वापस से अपने नेचुरल कलर में नहीं आ पाता और फिर लाइफ लॉन्ग आपको ये रिग्रेट रहता है कि मैंने ऐसा क्यों किया। दूसरी बात, ये जो Hair removal क्रीम्स होते हैं जो मार्केट में अवेलेबल हैं, इसको इस्तेमाल करना भी बहुत ही ज़्यादा टीडियस टास्क होता है, ठीक है। और सबसे बड़ी बात है कि ये ज़रूरी नहीं कि ये हर किसी को सूट करे, सबका एक ही फॉर्मूला होता है और एक ही तरीके से ये सारे के सारे क्रीम काम करते हैं।
तो मैं तो यही सजेस्ट करूँगी कि do not use. ये हो सकता है कि आपको एक, दो बार, तीन बार, चार बार या मैक्सिमम पाँच से छः बार आपकी हेल्प कर दे, but in the long run ये आपको सिर्फ और सिर्फ नुकसान ही पहुंचाएंगे। दूसरा ऑप्शन है वैक्सिंग करना। तो हम अपने हाथों के और पैरों के बाल निकालने के लिए वैक्सिंग करते हैं, कुछ लोग घर पे करते हैं, कुछ लोग पार्लर में करते हैं, लेकिन प्राइवेट पार्ट का वैक्सिंग करना it's very painful और सबसे बड़ी बात है कंफर्टेबल भी नहीं रह पाता है। तीसरा है रेज़र का इस्तेमाल करना। रेज़र इस्तेमाल करना is quite easy, लेकिन इसके इस्तेमाल करने के इमीडिएट बाद तो आपको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा, लेकिन आप खुद ही नोटिस करेंगे तीन चार दिनों के बाद जो वापस से जो हेयर ग्रो होते हैं ये काफ़ी नुकीले होते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा इची इचीनेस वहाँ पे कर देता है and you don't feel comfortable in that. तो मैं आज आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ एक ऐसा टूल जिसको मैंने पर्सनली बहुत दिनों से मैं यूज़ कर रही हूँ और मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो देख लीजिए आप लोग भी कि ये क्या है और इसे किस तरीके से हम इस्तेमाल करेंगे और ये दूसरे प्रोडक्ट से किस तरीके से हमारे लिए हेल्पफुल है।
ये जिलेट का वीनस Hair removal रेज़र है, specially designed for girls and ये काफ़ी अच्छा रहता है। इसका रेट आपको ढाई सौ रुपये, जैसे मैंने ये ख़रीदा था ये टू फोर्टी नाइन रुपीज़ का था, ढाई सौ रुपये का। एंड एक बार अगर आप इसे ख़रीद लेते हो तो ये आराम से आप इसे छः महीने से लेके आठ महीने तक इस्तेमाल कर सकते हो। हफ्ते दस दिन में आप एक बार इसका इस्तेमाल कीजिए। मैं आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताती हूँ कि मैं हफ्ता दस दिन में एक बार इसका इस्तेमाल करती हूँ और मैंने इसे आराम से छः सात महीने से यूज़ कर रही हूँ। इसको इस्तेमाल करने के बाद जो आपका हेयर रीग्रो होता है ये बहुत ही ज़्यादा पोकी नहीं होता है और ये बहुत ही ज़्यादा इजी होता है यूज़ करना। इसको इस्तेमाल करने के लिए आपको किसी भी तरीके का कोई क्रीम या स्पेशल अरेंजमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस अपने नॉर्मल जैसे आप स्नान कर रहे हैं, नहा रहे हैं, उस समय जो आप जैसे नॉर्मल अपने बॉडी पे साबुन लगाते हैं वैसे ही अपने पार्ट्स पे जहाँ का बाल निकालने हैं वहाँ पे साबुन लगाइए और साबुन लगाने के बाद इस रेज़र से आप वहाँ का हेयर को रिमूव कर लीजिए। That's it. उसके बाद पानी से आप धो लीजिए। चार से पाँच दिन वो एरिया बहुत अच्छी तरीके से क्लीन रहता है। चार पाँच दिन के बाद धीरे धीरे बाल आने शुरू होते हैं एंड जो बाल आते हैं वो हंड्रेड परसेंट तो एकदम सॉफ्ट नहीं रहता, लेकिन जो नॉर्मल रेज़र से जब हेयर रिमूव करते हैं उसकी अपेक्षा जो ये हेयर उगते हैं वो काफ़ी सॉफ्ट रहते हैं एंड कम पेनफुल रहता है, मतलब दर्द कम रहता है।
तो मुझे ये सबसे ज़्यादा अच्छा ऑप्शन लगता है कि ना तो किसी तरीके का कोई केमिकल का इस्तेमाल हो रहा है, ना ही स्किन आपकी डार्क हो रही है एंड साथ ही साथ कोई भी तरीके का आपको नुकसान भी नहीं झेलने को पड़ता है। और एक बार अगर आपने ढाई सौ रुपये की चीज़ खरीदी है तो आराम से छः से आठ महीना, दस महीना तक आप इसे चला सकते हैं। और इसे क्लीन करना भी बहुत ही ज़्यादा इजी होता है। मग में पानी में डाल के अच्छे तरीके से साफ़ कर लीजिए एंड हो सके तो एक बूंद उसमें डिटॉल भी डाल दीजिए, जिससे काफ़ी अच्छी तरीके से ये हाइजीनिक रहेगा, जर्म्स वगैरह नहीं आएंगे और आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हो। तो ये मुझे सबसे ज़्यादा ईजी और इफ़ेक्टिव वे लगता है vaginal hair को रिमूव करने के लिए। आप लोगों को मेरा ये वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। And as this is my first video on this topic, तो मैं बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं हूँ इस टॉपिक पे बात करने के लिए, तो आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को कैसा लगा है ये वीडियो। अच्छा लगा है, थोड़ा सा भी हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिए। मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।